दोस्तों, हर एक स्टूडेंट का सपना होता है कि नीट स्कोर के बेस पर उसको अच्छी से अच्छी रैंकिंग की मेडिकल कॉलेज मिल सके, जिसमें एमबीबीएस की अच्छी स्टडी हो सके और अच्छा डॉक्टर बन सके। अभी हमें कैसे पता चलेगी कौन सी मेडिकल कॉलेज की कौन सी रैंकिंग है? तो 2020 के लिए रैंकिंग जारी हो चुकी है। इसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रैंकिंग जारी करने वाली संस्था NIRF का नाम तो आपने सुना ही होगा। इसका मतलब है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क है। इसका काम इंस्टीट्यूट को रैंक देना है और ये ministry of human resources development government of India द्वारा संचालित है। ये हर साल मेडिकल कॉलेज को भी रैंक देता है। इसकी रैंकिंग के जो पैरामीटर्स हैं वो इस प्रकार से हैं। सबसे पहले इसमें टीचिंग लर्निंग एंड रिसोर्सेज है। इसमें जो दूसरा पैरामीटर है जिसके अनुसार ये रैंक निर्धारित की जाती है वो है रिसर्च एंड प्रोफेशनल प्रैक्टिस। तीसरा इसका पैरामीटर्स है वो है ग्रेजुएशन आउटकम। चौथा इसका जो पैरामीटर्स है वो है आउट रिसर्च एंड इंक्लूसिविटी और पांचवा है परसेप्शन। तो ये इसमें चार पांच जो इसके पैरामीटर्स हैं ये रैंक निर्धारित करते हैं। इन सभी पैरामीटर्स के आधार पर मेडिकल कॉलेज की रैंक निर्धारित की जाती है। NIRF 2020 के लिए मेडिकल कॉलेज की रैंकिंग रिलीज कर दी है। वैसे तो काउंसलिंग के समय कॉलेज चूज करते समय मैं आपको सब कुछ बता दूंगा, फिर भी देख लेते हैं NIRF 2020 में कौन सी मेडिकल कॉलेज को कौन सी रैंक दी गई है। तो इसमें गवर्नमेंट, प्राइवेट और डीम्ड यूनिवर्सिटी सभी शामिल हैं और इसमें टोटल 40 मेडिकल कॉलेज को रैंक दी गई है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें, तो इसमें जो रैंक दी गई है इसको देखने के लिए आपको सबसे पहले N R I F India dot O R G पर लॉगिन करना है, यानी कि विजिट करना है इसमें। इसके बाद में इसमें पैरामीटर्स दिए गए हैं, पैरामीटर्स देख लें कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं इसमें। इसके बाद में रैंकिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ऊपर 2020 लिखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। 2019 की रैंकिंग देखनी है, 2018 की, 17 की, 16 की, ये 3-4 साल की रैंकिंग इसमें दी हुई है, वो भी आप देख सकते हैं। हम यहाँ 2020 की रैंक देखेंगे जो 11 जून 2020 को रिलीज की गई है। तो इसमें सबसे पहले हम यहाँ मेडिकल पर क्लिक करेंगे। इसमें सभी यूनिवर्सिटी की दी गई है, इसमें सभी यूनिवर्सिटी की सभी कोर्सेज के लिए सभी कॉलेज के लिए दी गई है। तो हम यहाँ मेडिकल और डेंटल की देखना है तो मेडिकल भी दिया हुआ है और डेंटल भी दिया गया है। तो यहाँ पर हमने मेडिकल पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम मेडिकल पर क्लिक करेंगे इसमें rank wise, score wise, state wise, city wise name दिया गया है और इंस्टीट्यूट आईडी दी गई है।
तो इसमें सबसे पहले हम नंबर वन रैंकिंग की मेडिकल कॉलेज को देखते हैं। तो ये एम्स दिल्ली है और हमेशा एम्स दिल्ली ही रहता है ये, और इसका जो स्कोर है वो 90.69 है। स्कोर मैंने आपको बताया वो पैरामीटर्स के आधार पर निर्धारित किया जाता है। तो इसमें हम इसकी मोर डिटेल में क्लिक करके देख सकते हैं, इसमें टीएलआर में कितनी इसकी रैंकिंग है, कितने मार्क्स दिए हुए हैं, आरपीसी में कितने मार्क्स हैं। इसमें टोटल हंड्रेड यानी पाँचों में 500 नंबर का ये रैंकिंग है, उसमें अलग अलग रैंकिंग दी गई है इसमें। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, इसमें मोर डिटेल पर क्लिक करके भी देख सकते हैं कौन सी कॉलेज को किस प्रकार से कौन से में कितनी रैंक दी गई है। इसके बाद में दो नंबर पर post graduate institute of medical education and research जो चंडीगढ़ में है वो है दो नंबर पर। ये दोनों ही गवर्नमेंट है। इसके बाद में थर्ड पर इसमें दिया गया है क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज जो वेल्यूर में है। क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज तमिलनाडु में है, थर्ड रैंकिंग की कॉलेज है। ये एक प्राइवेट कॉलेज है लेकिन इसकी फीस मात्र forty seven thousand near by per year है और बहुत ही अच्छी कॉलेज है। हर एक स्टूडेंट का सपना होता है इस कॉलेज में एडमिशन लेने का। आउट स्टेट कैंडिडेट के लिए इसमें टेन सीट रिजर्व हैं, यानी कि टेन सीटों पर आउट स्टेट का कोई भी कैंडिडेट इसमें एडमिशन ले सकता है। ये क्रिश्चियन माइनॉरिटी की कॉलेज है। थर्ड नंबर पर हम देखते हैं national institute of mental health and neurosciences का है। इसमें थर्ड फोर्थ रैंकिंग की कॉलेज बेंगलोर की है, ये कर्नाटका की। इसके बाद में हम नेक्स्ट देखते हैं Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences Lucknow में है, उत्तर प्रदेश में। ये फाइव रैंकिंग की कॉलेज है और इसमें सेवेंटी पॉइंट ट्वेंटी वन मार्क्स इसको दिए गए हैं। इसके बाद में छठवें नंबर पर बीएचयू है, बनारस हिंदी हिंदू यूनिवर्सिटी है जो बनारस में वाराणसी में है, ये उत्तर प्रदेश में है। सिक्स रैंकिंग की कॉलेज है, sixty four point seven two इसका स्कोर है। इसके बाद में हम नेक्स्ट में बात करें सेवन नंबर की तो अमृता विश्व विद्यापीठ है, यह डीम्ड यूनिवर्सिटी है, कोयम्बटूर तमिलनाडु में है, इसकी फीस काफ़ी ज़्यादा है। इसके बाद में आठवें नंबर की बात करें हम तो इसमें जिपमर पुडुचेरी है। जिपमर पुडुचेरी आठवें रैंक पर दिया गया है, 2020 में 63.17 इसका स्कोर दिया गया है। इसके बाद में नेक्स्ट में हम बात करें कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज यानी केएमसी मैंगलोर और मणिपाल दोनों कैंपस की कॉलेज, ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है, कर्नाटका में है, मणिपाल की इसमें दी गई है। वो नाइन्थ रैंकिंग की कॉलेज है 62.84 स्कोर के साथ। मैं आपको यहाँ बता दूं कि 2019 में ये डीम्ड यूनिवर्सिटी थी, इसकी फीस काफ़ी ज़्यादा है, तेरह लाख रुपए पर ईयर इसकी फीस है। इसके बाद में जो अदर एक्सपेंस है वो अलग से हैं इसमें।
इसके बाद नेक्स्ट कॉलेज उत्तर प्रदेश की किंग जॉर्ज medical college यानी केजीएमयू है, यह लखनऊ में है और टेंथ ये इसकी रैंकिंग की कॉलेज है, 62.20 स्कोर रहा है इसका। इसके बाद में ग्यारहवें नंबर की हम कॉलेज देखते हैं, ये इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ऑफ लीवर, ये है जो नई दिल्ली में है, इसके साथ में कोई medical college अटैच नहीं है इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट में हम बात करें आगे ग्यारह नंबर के बाद में बात करते हैं हम ट्वेल्व नंबर की, तो ट्वेल्व नंबर में Madras medical college and government general hospital Chennai में है, तमिलनाडु में। ट्वेल्व नंबर रैंकिंग की कॉलेज है ये, 58.84 स्कोर है इसका। इसके बाद में नेक्स्ट बात करें Shri Ramachandra institute of higher education and research, यह एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, तमिलनाडु चेन्नई की यूनिवर्सिटी है, ये थर्टीन रैंकिंग की डीम्ड यूनिवर्सिटी है, 57.90 इसका स्कोर है। इसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट 14 नंबर की, जो 14 नंबर रैंकिंग की कॉलेज है वो सेंट जॉन medical college है, प्राइवेट medical college है। इसकी फीस साढ़े पाँच लाख पर ईयर थी ये पिछली साल। बेंगलोर की राजीव गांधी हेल्थ साइंसेज के अंडर ये कॉलेज आती है। प्राइवेट कॉलेजों में बहुत ही अच्छी कॉलेज है, स्टूडेंट गवर्नमेंट से पहले इसको प्रिफेयर करते हैं। पिछले साल के स्कोर की बात करें तो 600 से अबोव इसकी कट ऑफ रही थी, जो गवर्नमेंट medical college से भी ज़्यादा थी, यानी कि स्टूडेंट गवर्नमेंट medical college को प्रेफर न दे करके पाँच लाख रुपए की फीस की इस प्राइवेट medical college को प्रायोरिटी देते हैं इसमें। अब हम आगे बात करें 15 नंबर की कॉलेज जो एएमयू है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, उत्तर प्रदेश में है, 56.22 इसका स्कोर है। इसके आगे हम बात करें नेक्स्ट में नई दिल्ली की वीएमएमएस यानी कि जो Vardhman Mahavir medical college and Safdarjung hospital है वो 16 नंबर पर है, दिल्ली में स्थित है। इसके बाद में नेक्स्ट 17 नंबर पर मौलाना आज़ाद medical college है। मैं आपको यहाँ एक क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो मौलाना आज़ाद medical college है उसको स्टूडेंट सेकंड नंबर पर प्रेफर देते हैं, क्योंकि ये दिल्ली में स्थित है, अच्छा कॉलेज है, इसलिए सेकंड नंबर पर देते हैं। जो स्टूडेंट जिन स्टेट में जो मैंने आपको ये जैसे चंडीगढ़ वगैरह के हैं स्टूडेंट, उनमें कॉलेज है तो पहले ये चंडीगढ़ को प्रेफर देंगे, फिर ये मौलाना आज़ाद को प्रेफरेंस देते हैं। तो ये 17 नंबर की है। लेकिन एम्स के बाद इसी को स्टूडेंट प्रेफरेंस देते हैं क्योंकि ये दिल्ली में है। हर साल कॉलेज की अलग अलग रैंकिंग चेंज होती है। जो मैंने आपको पैरामीटर्स बताए हैं उस पैरामीटर्स के हिसाब से चेंजिंग होता रहता है। इसके आगे जो नेक्स्ट में है वो सीएमसी लुधियाना पंजाब में है, 18 रैंकिंग की कॉलेज है। इसके बाद में university college of medical sciences UCMS जो दिल्ली की है। ये जो कॉलेजें हैं दोनों कॉलेज यूसीएमएस और मौलाना आज़ाद दोनों सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आती हैं। इनकी फीस काफ़ी कम है, इन दोनों कॉलेजों की फीस काफ़ी कम है। इसके बाद में जेएसएस medical college जो मैसूर में है, कर्नाटका में है, डीम्ड यूनिवर्सिटी के अंदर आती है, फीस काफ़ी ज़्यादा है, ट्वेंटी रैंकिंग की कॉलेज है। इसके बाद नेक्स्ट जो कॉलेज है वो केएमसी मैंगलोर है। इससे पहले मैंने केएमसी मणिपाल के बारे में बताया था जो सेवन नंबर की बताई थी। अब ये ट्वेंटी वन नंबर की जो है वो मैंगलोर की केएमसी मैंगलोर की कॉलेज है। इसके बाद जामिया हमदर्द जिसकी फीस पिछली साल तेरह बारह लाख रुपए तकरीबन थी, उसकी जो रैंकिंग है वो ट्वेंटी टू रैंकिंग है, दिल्ली में स्थित है, ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद में शिक्षा ओ ये जो है वे भुवनेश्वर उड़ीसा में है। इसके बाद next D R D Y Patil Vidyapeeth है, ये पुणे महाराष्ट्र में है, प्राइवेट कॉलेज है। इसकी फीस 22 लाख से 25 लाख रुपए तक पर ईयर है, 24 नंबर रैंकिंग की कॉलेज है। नेक्स्ट में है government medical college and hospital Chandigarh, 25 number की रैंकिंग की ये medical college है। नेक्स्ट है दयानंद medical college जो लुधियाना पंजाब में है, 26 नंबर की कॉलेज है। इसके बाद में एसएमएस medical college जयपुर जो राजस्थान में है, 27 नंबर की कॉलेज है। इसके बाद PSC institute of medical sciences and research Coimbatore Tamil Nadu में है, 27 रैंकिंग की कॉलेज है। Datta Meghe institute medical sciences Wardha में है, महाराष्ट्र में है, 29 रैंकिंग की है। इसके बाद एमएस रमैया जो private medical college Bengaluru Karnataka की है, 30 रैंकिंग की अच्छी medical college है, जिसकी फीस 8 लाख रुपए पर ईयर ट्यूशन फीस वगैरह है, 1 लाख रुपए समथिंग हॉस्टल वगैरह का, इस प्रकार से टोटल 9 लाख रुपए पर ईयर की इसकी फीस पड़ती है। अभी SRM institute of sciences and technology thirty first ranking की medical college है। इसके बाद में कलिंगा है वो 32 की है, उड़ीसा भुवनेश्वर में है। इसके बाद में नेक्स्ट में हरियाणा की कॉलेज है ये अंबाला की महर्षि मार्कंडेश्वर है, ये ये 33 नंबर रैंकिंग की कॉलेज है। थर्टी फोर की Saveetha institute of medical and technical sciences ये भी है, वो डीम्ड यूनिवर्सिटी है। और ये महर्षि जो मार्कंडेश्वर है ये भी डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद में इसमें जो नेक्स्ट में है ये तमिलनाडु की थर्टी फाइव रैंकिंग की कॉलेज है, ये भी डीम्ड यूनिवर्सिटी है। के एस हेगड़े भी डीम्ड यूनिवर्सिटी है। इसके बाद में जो थर्टी सेवन रैंकिंग की है कृष्णा इंस्टीट्यूट यानी किम्स है, वो कार्ड में है महाराष्ट्र में। इसकी फीस काफ़ी कम थी पिछली साल, ग्यारह लाख रुपए सबसे कम फीस थी इसकी। तो ये थर्टी सेवन मार्क्स पर है, ये सॉरी रैंक पर है। इसके बाद में ये नेक्स्ट की जो कॉलेज है वो आंध्र प्रदेश की है, तिरुपति की कॉलेज है, वो S V I M S college है, वो थर्टी एट रैंकिंग की है। इसके बाद में रिम्स इम्फॉल वेस्ट मणिपुर में है, ये थर्टी एट रैंकिंग की कॉलेज है। इसके बाद Mahatma Gandhi medical college and research institute Pondicherry में है, ये फोर्टी नंबर रैंकिंग की कॉलेज है। तो इस प्रकार से ये रैंक दी हुई है। तो आपको एडमिशन के टाइम पर हमारे द्वारा बिल्कुल गाइड किया जाएगा, आपके नीट के मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको कौन सी मेडिकल कॉलेज लेनी चाहिए, हम आपको एडमिशन के टाइम पर गाइड कर देंगे और आपको अच्छी मेडिकल कॉलेज में दिलाने में आपकी हेल्प करेंगे। दोस्तों, मेरा हमेशा यही कर्तव्य रहा है कि स्टूडेंट को उसकी काबिलियत के अनुसार ही मेडिकल कॉलेज मिल सके। नॉलेज के अभाव में मैं किसी भी स्टूडेंट को परेशान नहीं होने दूंगा। मैं आपको हर एक मेडिकल कॉलेज के बारे में बता दूंगा। तो दोस्तों, चैनल से कोई अगर फ़ायदा होता है मेरे इस चैनल से तो आप सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दें, अन्यथा डिसलाइक का भी एक बटन है। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।